अगली चिट्ठी अविनाश उर्फ राजा Allahabad से। ताऊ जवाहरचा कुलदीप भाई मंझले भैया आप चारों प्रणाम। मेरी पांचवी चिट्ठी है। पांच उंगली से बनती है मुट्ठी और धर्मवीर मूवी में बताया गया है कि बंद हो मुट्ठी तो लाख की, खुल गई तो फिर खाक की। कुलदीप भाई को विशेष बधाई। सरदार भाई के लिए सुठौरा और सोहर का समय है। सुठौरा भिजवाने का हो तो पता क्या होगा। सुठौरा जानते हैं आप?
हाँ हाँ।
लड्डू बनता है गुड़,
लड्डू होता है।
अदरक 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 का
हाँ अदरक, हाँ मतलब सौंठ और गुड़ का
सठौरा सौंठ
सौंठ,
लड्डू, हाँ वही,
हाँ।
अदरक को ही बोलते हैं,
हाँ हाँ हम्म,
और उसमें ड्राई फ्रूट वगैरह भी पड़े होते हैं।
अदरक के लड्डू।
हाँ
और बड़ा तीखा होता है मतलब अगर आप उसको खाएँ तो जलन होती है पहले।
हाँ
हाँ बहुत खतरनाक होता है वो, पर वो खिलाया जाता है, मैं
हम्म,
सठौरा माओ को खिलाया
माओ को खिलाया जाता है बेसिकली,
हाँ।
जाता है यस।
नई माओ को।
दो लाइन सोहर की। नकिया तहवे जैसे बाबूजी के, अखिया ह माई के हो, ललना मुहवा ह चनवा सुरुजवा तसगरो अंजोर भैले हो। कुलवा के दीपक आगे करके है ना।
सोहर।
हम्म।
डीएम सीएम,
उसके होने पे हुआ हमारे यहाँ। हाँ
हाँ हाँ होता ही है वो,
यहाँ पे हुआ था?
अरे वो लड़के के मामा जो हैं वो गाते हैं।
वो है। हम्म
सोहर गीत? अरे वाह।
हाँ हाँ तो उन्होंने फिर पहले तो वो ट्रेडिशनल वाला कुलवा के दीपक वाला हुआ, जो उसमें नाम भी मिलता है कुलवा के दीपक हुई हैं, तो वो तो लिटरली।
हम्म। हाँ यस हाँ।
फिर उन्होंने मनोज तिवारी वाला गाया,
हाँ
ना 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 ना,
जीएम सीएम पीएम
हम्म।
हाँ ओकरे ऊपर
यूनाइटेड नेशंस तक जाता है मामला।
सेक्रेटरी। एक पॉडकास्ट में परिचय पर चर्चा हुई। परिचय भी अजब चीज़ है। इधर Allahabad, पूर्वांचल, अवध की तरफ परिचय का एक अलग मापदंड है। एक दिन मैं हारमोनियम सीखने के लिए एक म्यूज़िक टीचर खोज रहा था। एक स्टाफ का आदमी कहा कि सर हम जानते हैं कि एक हारमोनियम मास्टर कौन कहाँ पर है, बहुत बड़ा उस्ताद है। मैंने पूछा अच्छा तो वो किस संगीत विश्वविद्यालय से पढ़े हैं? उन्होंने कहा सर ये नहीं जानते, लेकिन बहुत बड़े उस्ताद हैं, बहुत बड़े गुरु हैं। मैंने कहा कैसे जानते हो कि बड़े उस्ताद हैं? बोले सर उनके ऊपर दो मर्डर का आरोप है। मैंने म्यूज़िक टीचर के उस्ताद होने का ऐसा मापदंड कभी नहीं सुना था। पिताजी के पहचान के एक ठेकेदार थे। उनका परिचय कराते हुए पिताजी बोले अरे इनको हल्के में मत लीजिएगा, इन्होंने बनारस में Ramanad Sagar का पर्स मार दिया था।
बाप रे।
तो बेचारे कहते अरे सर आप तो ऐसा परिचय करा देते हैं कि समझ ही नहीं आता कि बड़ाई की है कि बुराई। एक भैया थे आजमगढ़ के, उनको एक बार कहीं गोली लग गई थी, तो आजमगढ़ में तो लग ही सकती है, तो उनका परिचय यही हो गया कि अरे ये वही भैया हैं जिनको गोली लग गई थी <laughs> और सिंह नर्सिंग होम बनारस जाना पड़ा था। उस समय पूर्वांचल क्षेत्र में सिंह नर्सिंग होम गनशॉट के केसेस के लिए प्रसिद्ध हॉस्पिटल था।
हाँ।
परिचय से जुड़ा एक चुटकुला यह भी है कि एक बारात में दूल्हा किसी और का कुर्ता पहन के गया था।
जिसका कुर्ता था उससे किसी ने पूछा, भैया दुल्हा कौन है? तो वो जवाब दिया, दुल्हा वही है जो मेरा कुर्ता पहने है। <laughs> दो तीन और लोगों ने भी पूछा तो बार बार वही जवाब दिए कि दुल्हा वही है जो मेरा कुर्ता पहने है। दूल्हे के करीबी रिश्तेदार लोग ने मना किया कि यार सिंपली बता दो, ये कुर्ते का ज़िक्र करके बेइज्जती ना कराओ। कुछ देर बाद फिर कोई पूछा कि दूल्हा कौन है तो वो झुंझलाते हुए दुल्हा की ओर इशारा करते हुए बोला कि भैया वह हुआ दुल्हा और कुर्ता उन्हीं के हो। ये मैंने पजामा करके सुना है और सुनाया भी है।
हाँ।
कुछ लोगों की आदत होती है कि पहली मुलाकात में ही बकैती भोकाल वाला परिचय देने लगते हैं। एक जने मिले, परिचय दिए, मैं बालू ठेकेदार हूँ। हम लोग कई वर्षों से बंदूक की नोक पर बालू खुदाई कर रहे हैं।
बंदूक की नोक पे।
कई वर्षों से। तो वहीं खड़ा एक दोस्त बोला, भाई आप गलत कर रहे हो, आप फावड़ा कुदाल का भी इस्तेमाल शुरू कीजिए। कब तक बंदूक से खोदोगे? बेचारे झेप गए। कुछ लोग इतने फेंकू होते हैं कि वो ऐसी फिजा बनाएँगे कि उनका परिचय सारे नेता, मंत्री, अधिकारी, व्यापारी से है। और फिर वो इस हद तक फेंकते हैं कि यदि आप उनसे कहो कि यार प्रधानमंत्री से एक काम है तो आपके सामने ही एक फ़ोन मिला देंगे और कहेंगे, रिंग जा रही, उठा नहीं रहे हैं।
हम्म।
बिज़ी होंगे, बात होगी तो बताता हूँ। अगले दिन जब मिलेगा तो कहेगा, पीएम कॉल बैक किए थे बाद में, कह रहे थे मुलाकात नहीं कर रहे हो आजकल, आओ मिलो। अब दिल्ली जाना पड़ेगा वरना नाराज़ हो जाएँगे। एक बार गांव में एक आर्केस्ट्रा आया। स्टेज के पीछे सारे डांसर और कलाकार बैठे थे। खानचक शब्दों में कहें तो गांव के मानिंद लोग <laughs> उस टेंट में घुसने का प्रयास कर रहे थे। ये शब्द का आपने मतलब बदल दिया।
मानिंद की परिभाषा बदल गई है।
मैं अब मैं कभी भी ओरिजिनल मीनिंग पे जा नहीं सकता इस लाइफ टाइम में।
बदल गई है।
You have spoiled it for my whole life. कोई टोका कहाँ घुसा था वह, तो बोले अरे स्टाफ हैं। वो सोचता रह गया कि ऑर्केस्ट्रा में भी स्टाफ होता है ऐसा सारा स्टाफ तो अंदर ही बैठा है। एक बार मंच से संबोधन वाली चर्चा से एक किस्सा याद आया कि ममफोर्डगंज Allahabad में एक लघु लघु चुनावी सभा हो रही थी। गांधी जयंती का दिन था और एक नेता रा, राकेश वाजपेयी, काल्पनिक नाम, चीफ गेस्ट थे। संचालन करने वाले पीर बाबा का दम किया हुआ पानी के प्रभाव में संचालन कर रहे थे। नेताजी की एंट्री हुई तो वो माइक से बोले, अब हमारे बीच गांधी जी आ चुके हैं और मैं चाहता हूं कि वे आए और राकेश वाजपेयी की मूर्ति का माल्यार्पण करें। लोग चिल्लाने लगे, बड़ी मुश्किल से शांत कराया गया। जानवर पालने वाली चर्चा से एक वाकया याद आता है कि हमारे ममफोर्डगंज के मित्र हैं स्वप्निल। उनके मोहल्ले में एक लौंडे ने कई प्रकार के जानवर पाल लिए। उनसे वजह पूछी गई तो बताया कि बाबा जानवर लोग मालिक की विपत्ति अपने ऊपर ले लेते हैं, इसीलिए पाले हैं। उसके बाद छः महीने में उनके साथ कई दुर्घटनाएं हुई। तो स्वप्निल बोला, अबे ये लग रहा है कि
इनकी भी
<laughs> अब ये लग रहा है ना कि तय जानवरों की विपत्ति भी अपने ऊपर ले ले रहा है। न्यू डिफिकल्टी अनलॉक्ड बनारसी वाले प्रसंग पे एक चुटकुला याद आया कि आजमगढ़ के एक मास्टर थे, बच्चों को भूगोल पढ़ा रहे थे। भूगोल पढ़ाते हुए क्लास में बोल रहे थे, बच्चों, गंगा गंगोत्री से निकलने के बाद हरियाणा, राजस्थान, गुजरात होते हुए अरब सागर में गिर जाती है।
गिर जाती है।
यही बात कई अन्य क्लास में भी पढ़ा है। तो प्रिंसिपल साहब ने पूछा, मास्टर साहब, ये क्या गलत पढ़ा रहे हैं आप? मास्टर साहब कहे कि सुना, अस्सी रुपया तनख्वाह में हम गंगा जी के पूरा उत्तर प्रदेश, बिहार और बंगाल ना पार करा सकीला। इतनी कम तनख्वाह में ही अरब सागर तक ही जा पाएगी। फिर वही मास्टर साहब बच्चों को पढ़ा रहे थे कि बच्चों Himalaya Kerala के दक्षिण में स्थित है। फिर प्रिंसिपल साहब टोके कि मास्टर साहब ये क्या पढ़ा रहे हैं? तो जवाब दिए कि हमहन बहुत दिन ले ढोवल गए Himalaya, अब जाए दे दक्षिण कुल ढोवन। कंधे दुख गए हैं यार अब। उसी तरह एक पान वाले के यहाँ आदमी चवन्नी देकर के पान बनवाता है और बनारसी पनवाड़ी को टोकते हुए कहता है कि जर्दा ये वाला डालना, कत्ता डालो अरारोट नहीं डालना, कट्टी सुपारी डालो, लौंग इलायची नहीं डालना भूलना। पनवाड़ी बीच में टोकते हुए बोला, हई जौन चवन्नी दे ले, हई जौन चवन्नी दे ले हवा, यो पनवे में डाल देते का। क्या चिट्ठी है भाई।
बहुत खूब यार।
पान को रात में रख के, पान को रात में रख के सोने के सुकून वाली बात बिल्कुल सही है, वो जो बनारस वाली पॉडकास्ट में हुआ था।
ओह।
वो एक तसल्ली है कि सवेरे की व्यवस्था है मेरे पास। इसी तरह गुटखा खाने वाले लोग भी रात में एक्स्ट्रा रख करके ही सोते हैं। हमारे मित्रगण भी ऐसा ही करते हैं। उन्होंने कोड नेम भी रखा है, जैसे रजनीगंधा वाले को देसी घी और अन्य ब्रांड को डालडा बुलाते हैं। अपने तीन ताल की तासीर भी खालिस देसी घी जैसे है। इसी पर कहा गया कि अदब के नाम पर चर्बी बेचने वालों, अभी वो यार जिंदा है जो घी पहचान लेते हैं। तीन ताल की ये जिंदा दिली जिंदाबाद रहे। Allahabad में दशहरा का मेला लग गया है, उसके भी किस्से आगे लिखूंगा। अगली चिट्ठी तक आप चारों को प्रणाम। अविनाश उर्फ राजा, Allahabad से।
मज़ा आ गया भैया।
राजा भाई मौज करा दिया आप।
मज़ा आ गया।
ये कहते हैं ना कि गागर में सागर भर दिया,
हाँ हाँ
हद है।
कैप्सूल किस्सों का,
हाँ।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, मज़ा आ गया।
मज़ा ही आ गया। चाय दे अब दक्षिण के। <laughs> ये मैंने पहली बार सुना इस टाइप का कि यार कब तक उत्तर देखेगा Himalaya. बहुत ही सुंदर।
तो एक तरफ से अंग्रेज अटैक कर रहे हैं, एक तरफ से पुर्तगाली करेंगे और एक तरफ से राघोबा दादा के साथ जो लॉयलिस्ट है वो करेंगे। तो तीनों तरफ, और उधर निजाम भी तैयार थे। तो ये था कि चारों तरफ से ये मराठे उस समय लड़ने की पोजीशन में नहीं थे।
हम्म।
नेहरू जी ने पार्लियामेंट में एक, एक स्टेटमेंट दिया था जिसमें उन्होंने कहा था कि जो लोग ऐसे पुर्तगालियों के शासन के नीचे रहते हैं, उन लोगों की जिम्मेवारी है कि अपने इलाके को आज़ाद करें।
टोटल कितनी कितने लोग थे जब ये अंदर घुसे लड़ने?
अंदर घुसे तो बारह तेरह ही थे।
बस।
हाँ, बारह तेरह थे मैक्सिमम।
क्या सोच के घुसे कि बारह तेरह लोग आज़ाद करा लेंगे?
पुर्तगालियों को लगा हम तो चारों तरफ से घिरे हुए हैं। जिस दिन हमारी फायरिंग रुक गई, हमने इन वर्लियों पे इतने अत्याचार किए हुए हैं कि अगर ये अंदर आ गए तो ये हमारे टुकड़े एक एक करके टुकड़ा करेंगे।
हम्म।
एक दिन प्रधानमंत्री बने और अगले दिन सवेरे उन्होंने अपने देश का विलय जो है वो भारत के साथ कर दिया।
भारत।